Hello everyone, welcome to PhD Jobs and Admissions. This is Ankita Sood and students, आज की इस वीडियो में JMI University के Phd Entrance Exam के सिलेबस के बारे में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने के लिए आई हूँ। तो जैसा कि मैंने अपने प्रीवियस अपडेट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि JAMIA University का Phd Entrance Exam की डेट फाइनल हो चुकी है। ये एग्ज़ाम आप लोगों का 27 मई को होने वाला है एंड इसके एडमिट कार्ड आज यानी कि 19 मई को रिलीज़ होने वाले हैं। ठीक है, सो अभी हमारे पास सिर्फ एट टू नाइन डेज बाकी है इस एग्ज़ाम के लिए। सो अगर आप लोगों ने अभी भी इसकी तैयारी नहीं की है तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को सिलेबस तो बताऊंगी ही, इसके साथ ही कुछ ऐसे ट्रिक्स भी बताने वाली हूँ जिनकी हेल्प से गारंटीड आप लोग सिर्फ एट टू नाइन डेज में अपने इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करके अपने पीएचडी के ड्रीम को पूरा कर सकते हो। सो अच्छे से इस वीडियो को देखिएगा, जो भी पॉइंट्स मैं बताऊंगी उनको अच्छे से नोट कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, यहाँ पे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऐड की गई है। यहाँ पे ये बोला है कि जो एंट्रेंस टेस्ट है ये हर एक स्टूडेंट को देना होगा। एग्जेम्प्टेड की अलग कैटेगरी आती है, लेकिन जो एग्जेम्प्टेड के सेक्शन में नहीं आते हैं, ठीक है, उनको एग्जाम देना होगा एंड उसी के बेसिस पे उनका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। ठीक है, एंड इधर ये बोला गया है कि जो मीडियम है एंट्रेंस टेस्ट का वो इंग्लिश रहेगा, except in the language departments which may set the question paper in language concerned. ठीक है, सो यहाँ पे ये बोला गया है जैसे कि कोई अगर इंग्लिश में सॉरी जैसे कि कोई पीएचडी ही अगर हिंदी में करना चाहता है, कोई पीएचडी ही अगर उर्दू में करना चाहता है तो उनका लैंग्वेज यही रहेगी, हिंदी उर्दू जो भी अदर लैंग्वेजेस होती हैं। लेकिन बाकी के जो आ, बाकी के जो सेक्शंस हैं, बाकी के जो डिपार्टमेंट्स हैं, उनका एंट्रेंस टेस्ट इंग्लिश में ही होगा, इंग्लिश लैंग्वेज को ही प्रायोरिटी दी जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात ये बोली गई है कि entrance test shall be based on single question paper comprising of part A and part B which shall of three hours duration. तो ये बोला गया है कि आपका paper pattern part A and part B दो सेक्शंस में डिवाइड किया जाएगा एंड इस पूरे दोनों सेक्शंस को आपको सिर्फ थ्री आवर्स में कंप्लीट करना होगा। तो आगे देखते हैं कि क्या है ये part A and part B, क्या है इनका सिलेबस एंड किस तरह से हम इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो, ये जो पॉइंट मैंने हाईलाइट किया है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है। सो, यहाँ पे सबसे पहले पार्ट ए की अगर हम बात करें, इधर बोला है कि पार्ट ए के क्वेश्चन पेपर में 50 एमसीक्यूज पूछे जाएंगे, हर एक क्वेश्चन का वेटेज होगा वन मार्क एंड इसका सिलेबस क्या है वो भी देखते हैं। तो सिलेबस है teaching and research aptitude, reasoning, comprehension, language, writing and analytical skills, contemporary issues relevant to research and higher education. So ये जो पूरा सेक्शन यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया है ये है पार्ट ए का कंप्लीट सिलेबस। सो, इसमें से कौन कौन सी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या टॉपिक्स हैं जो आप लोगों को पढ़ने चाहिए, ये सब चीज़ें भी आगे मैं आप लोगों को बताऊंगी। एंड मैं गारंटी देती हूँ कि जो भी बातें मैं बताने वाली हूँ आप उनको नोट करते हो तो एट टू नाइन डेज में आप बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करके एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो।
तो यहाँ पे ये भी बोला है कि पार्ट ए का जो ये जो 50 क्वेश्चंस वाला सेक्शन है इसको आप लोगों को शुरू के वन आवर में ही कंप्लीट करना है। ठीक है, मैंने आपको बताया था part A and part B three hours होगा, part A one hour, part A two hours. तो आपको इसको शुरू के वन आवर में कंप्लीट करना ही होगा। सो, कैसे इसकी तैयारी करेंगे वो देखते हैं। सो, जाम, Jamia Millia Islamia University के Phd Entrance Exam के लिए हम आपके लिए कंप्लीट एंड कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स लेकर आए हैं। ठीक है, सो ये कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स जो है ये एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स हमने बनाया है स्पेशली फॉर दिस यूनिवर्सिटी। ये गारंटीड नोट्स हैं, ठीक है, गारंटीड कोर्स है। इस कोर्स में हम आपको देते हैं Full Syllabus Notes, ये अपडेटेड नोट्स हैं, इसमें हर एक चीज़ को ग्राफ्स के थ्रू, डायग्राम्स के थ्रू प्रेजेंट किया गया है, सो that आप लोग अच्छे से कॉन्सेप्ट्स को समझ सको एंड अपना एग्जाम क्वालिफाई कर सको। एंड ये नोट्स ना सिर्फ आपके एंट्रेंस एग्जाम में बल्कि आपके इंटरव्यू प्रोसेस में भी आपकी हेल्प करेंगे। इसके साथ ten full syllabus mock test हम आपको देते हैं, साथ ही मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यू सीरीज जिसमें हम आपको देते हैं one thousand plus MCQs PDF on research methodology. So ये वन थाउजेंड प्लस एमसीक्यूज जो हैं ये गारंटीड क्वेश्चंस हैं। हमारे प्रीवियस बैच के बहुत से स्टूडेंट्स का हमें ये फीडबैक मिला है कि हमारे इसी कंटेंट से एज इट इज़ उनके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए थे एंड उसी के बेसिस पे इनका सिलेक्शन हुआ है। ठीक है, सो आप लोग देख सकते हो कि 50 क्वेश्चंस में से 30 टू 40 क्वेश्चंस हमारे इसी कंटेंट से एग्जाम में पूछे गए थे। तो आप लोग सिर्फ फाइव डबल नाइन पे करके, फाइव डबल नाइन इसकी फ़ी है, ये पे करके इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हो एंड अपना पीएचडी का ड्रीम पूरा कर सकते हो। सो इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप लोगों को स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट करना होगा एंड जल्दी से इस कोर्स को आप लोग एक्सेस कर लीजिए। सो यहाँ पे पेपर में पार्ट ए की हम लोगों ने बात की थी, अब बात करते हैं पार्ट बी की। ठीक है, पार्ट बी में हमारे क्वेश्चन पेपर में एडवांस नॉलेज होगा आपके सब्जेक्ट का। कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है, जैसे कि कॉमर्स भी हो सकता है, इकोनॉमिक्स हो सकता है, कंप्यूटर साइंस हो सकता है, जो भी आपका पेपर टू है, ठीक है, जो भी आपका मेजर सब्जेक्ट है उसी से रिलेटेड पार्ट बी में क्वेश्चंस आएंगे। तो यहाँ पे टोटल हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ठीक है, out of which fifty marks will be assigned to fifty MCQs questions of one mark each. ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से कि फिफ्टी होंगे आपके वन मार्क के question and a set of subjective type questions having a weightage of fifty marks. तो फिफ्टी मार्क्स का आपका एमसीक्यूज होंगे, फिफ्टी मार्क्स के आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, तो एक तरह से हम ये बोल दें कि पार्ट बी को फर्दर दो सेक्शंस में डिवाइड किया गया है एंड इसको कंप्लीट करना है आप लोगों ने टू आवर्स में। ठीक है, सो अभी जल्दी से आप लोग इसकी तैयारी शुरू कर दीजिए। इसके साथ ही अब बात करते हैं इसका क्राइटेरिया क्या है। ठीक है, कैसे आप लोग इसमें पास हो सकते हो। तो criteria to qualify the entrance test, यहाँ पे ये बोला गया है कि जो ओवरऑल फोर्टी परसेंट स्कोर करेंगे students part A and part B separately, ठीक है, पार्ट ए में 40 चाहिए, पार्ट बी में भी 40 चाहिए। वही जो है क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की कैटेगरी में आएंगे एंड उन्हीं को इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बोला गया है provided that a relaxation of up to 5% in the qualifying marks either in aggregate or any of the two parts of the question paper may be given in the candidates belonging to SC, ST and PWD. So यहाँ पे ये स्पेशल कैटेगरीज को 5% का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। ठीक है, सो ये है पासिंग मार्क्स कितने चाहिए। अब बात करते हैं इंटरव्यू प्रोसेस की। सो आप लोगों का अगर सिलेक्शन हो जाता है एंट्रेंस एग्जाम के बाद तो इंटरव्यू कैसे होगा। ठीक है, सो यहाँ पे बोला गया है कि आप लोगों को क्या करना है, जो भी आपका डिपार्टमेंट है, आपका टॉपिक ऑफ रिसर्च सिनॉप्सिस आपको अपने साथ लेकर आनी है। उसमें आपके रिसर्च का टॉपिक, उसका objective, current state of your literature related to proposed topic, proposed research work, methodology, reference and any other relevant information the researcher would like to submit. ठीक है, ये सब चीज़ें आप लोगों को अपने साथ लेकर जानी है। इंटरव्यू प्रोसेस में ये आपकी हेल्प करेगी। ठीक है, सो इसको भी काफ़ी वेटेज दिया जाएगा, इसके बेसिस पे भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। एंड स्टूडेंट्स, जैसे कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया कि Research Methodology का सॉरी पेपर वन का पार्ट ए का ये कंप्लीट सिलेबस है। इसमें मैंने आपको बताया कि 40% मार्क्स चाहिए। ठीक है, तो मैं आपको गारंटी देती हूँ इन क्वेश्चंस के थ्रू आप लोग बहुत इजीली 40% स्कोर कर सकते हो। ठीक है, सो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अगर आप लोग जानना चाहते हो तो कमेंट करके बताइए, मैं उस पर सेपरेट वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी। सो, आज के लिए सिर्फ इतना ही एंड आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए स्टूडेंट्स। जैसे ही इसके एडमिट कार्ड रिलीज होते हैं मैं इमीडिएटली आप लोगों को बताऊंगी कि कैसे एडमिट कार्ड्स को डाउनलोड करना है। सो, जल्दी से बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप लोगों को इमीडिएटली नोटिफिकेशंस मिल जाएं। So thank you so much and I wish you all the very best.